भाई दोस्तों, आप जानते हैं कि कलयुग की शुरुआत कहाँ से हुई थी? नहीं हुई, आपको पता, चलिए मैं बताता हूँ। कलयुग की शुरुआत हुई थी श्रृंग ऋषि के आश्रम से। जब कहते हैं ना कि पांच पांड, पांच के पांचों पांडव अपना राजकाज और अपना पूरा समय व्यतीत करके स्वर्ग के लिए पधार रहे थे, तो उस समय उन्होंने राजकाज अपने पुत्र परीक्षित को दे दिया था। अब परीक्षित एक दिन जंगल में शिकार करने के लिए जा रहे थे और उस समय परीक्षित का सामना हुआ यम के दूत से, जिसने कहा कि Kalyug, जिसने कहा कि मैं जो है ना, मैं पृथ्वी पर आने वाला हूँ। तो इस पर परीक्षित ने कहा कि परीक्षित के रहते हुए तुम पृथ्वी पर नहीं आ सकते। Kalyug ने कहा कि नहीं, मुझे आना पड़ेगा और जिस प्रकार से युग समाप्त होते हैं तो अब Kalyug के आने का समय हो गया। परीक्षित ने उनको कहा कि मैं तुम्हें मार दूंगा और तुम्हें अपने राज्य में घुसने नहीं दूंगा। तो इस पर Kalyug ने कहा, मैं तो आ गया हूँ और मुझे महाराज आपकी शरण में आने पे मुझे कोई जगह दीजिए, ये एक क्षत्रिय का धर्म होता है। इस पर परीक्षित ने कहा, ठीक है, तुम वैश्यालय, मदिरालय और दो तीन जगह बताएं कि अरे वहाँ रह सकते हो। तो इस पर Kalyug ने कहा, नहीं, मैं इनके अलावा और भी कहीं रहना चाहता हूँ। तो परीक्षित ने कहा, ठीक है, तुम सोने में भी रह सकते हो। तो जैसे ही कहा सोने में रह सकते हो, वह तुरंत ही उनके मुकुट पे विराजमान हो गया, उनकी मति भंग कर दी। महाराज को सारे दिन से कुछ नहीं मिला था, वो शिकार की तलाश में जब कुछ नहीं मिला तो श्रृंग ऋषि के आश्रम में पहुंचे। भूखे थे, प्यासे थे, तो उन्होंने श्रृंग ऋषि से पानी मांगा। पानी श्रृंग ऋषि ने नहीं दिया। क्यों? क्योंकि वो अपनी साधना में लीन थे। अब महाराज के सिर पे तो Kalyug सवार था, तो Kalyug ने इनकी मति हर ली। मति हरने पे उन्होंने पास में पड़ा हुआ सर्प देखा और सर्प को उठाया और उठाने के बाद श्रृंग ऋषि के, शमीक ऋषि के गले में डाल दिया। अब शमीक ऋषि के गले में डालने के बाद वो तो वहाँ से चले गए, लेकिन कुछ देर में यह बात जंगल में आग की तरह फैल गई और शमीक ऋषि के पुत्र श्रृंग ऋषि जो उस समय अपने साथियों के साथ नहा रहे थे, जब उन्हें यह बात पता चली तो उन्होंने जल उठाया और अब परीक्षित को एक श्राप दे डाला कि जिस सर्प को तुमने एक महाप्रतापी साधु के गले में डाला है, वही सर्प तक्षक बन के सात दिन के अंदर तुम्हें काट लेगा और तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। जब शमीक ऋषि की तपस्या पूरी हुई, अपनी पूरी होने के बाद उन्होंने देखा कि उनके गले में सर्प पड़ा, तो उन्होंने बच्चों से पूछा कि भाई ये किसने मेरे साथ किया है? तो बच्चों ने कहा, महाराज ये जो ना एक राजा करके गए। तो उन्होंने ध्यान लगाया और ध्यान लगाने के बाद पता किया वो तो महाप्रतापी राजा परीक्षित थे और उनकी मति Kalyug ने हर ली थी, इस वजह से उनसे गलती हुई। उन्होंने अपने पुत्र को समझाया, लेकिन कहते हैं ना कि धनुष से निकला हुआ तीर और जबान से निकली हुई बात वापस नहीं आती।
तो उन्होंने अपने पुत्र को काफ़ी समझाया, लेकिन Kalyug अपनी चाल चल चुके थे। अब यही वजह थी कि Kalyug उनके सिर पे सवार हुआ और उसने यह कृत्य कराया। तो दोस्तों, यही वो शमीक ऋषि का आश्रम है जहाँ से कलयुग की शुरुआत हुई थी। कहते हैं ना, काल की गति से तो कोई नहीं बचा, चाहे वो राजा हो या रंग। कहानी अच्छी लगी वो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, अपना ध्यान रखो। जय हिंद।